जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं। देखिए बिहार बोर्ड ने आपके लिए क्या किया है, तो पांच लाख अभ्यर्थियों का इंतजार खत्म। अब जो STET का प्रथम, प्रथम का रिजल्ट अगले हफ्ते, मतलब जो STET जो आपका प्रथम, अ, STET का एग्जाम दिए हैं लोग, उसका रिजल्ट जो है एकदम अगले हफ्ते आपका जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, ये आपका बड़ी खबर निकल के आ रही है। ठीक है, अ, बिहार बोर्ड के द्वारा परीक्षा का आयोजन 18 मई से 29 मई के बीच हुआ था इसका। ठीक है, तो ये आपको पता होगा। तो ये सबसे बड़ी आपके बीच खबर निकल कर आ रही है कि 5 लाख जो विद्यार्थी दिए थे, अ, इसका एग्जाम STET का, ठीक है, उसका जो है अगला हफ्ता इसका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, अगले हफ्ते में इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और उनके लिए ये बड़ी खुशी की बात होगी कि ये T R E, B P S C T R E 4.0 exam में ये आरा-, आराम से उनको बैठने का एक चांस मिल जाएगा, अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। ठीक है, तो उन सभी के लिए बहुत बड़ी ये खुशखबरी निकल के आ रही है, तो इसको हम अच्छी तरह से देखेंगे। और देखिए और भी कुछ आगे कुछ न्यूज है निकल के आ रही है। देखिए इसमें बताया जा रहा है कि सक्षमता 2 परीक्षा का रिजल्ट हुआ जारी। ठीक है, कक्षा वन से पाँच, वन से फाइव से लेकर, अ, इलेवन ट्वेल्थ तक का रिजल्ट हुआ जारी। वन टू फाइव में कुल इतना परसेंट पास, सिक्स टू एट में इतना परसेंट और नाइन टेंथ में इतना परसेंट, कक्षा इतना में इतना परसेंट पास, सिक्स टू एट में इतना परसेंट, कक्षा नाइन टेंथ में कुल इतना परसेंट और आपका इलेवन ट्वेल्थ में कुल इतना परसेंट, नाइन टेंथ में पांचों विषय कक्षा इतना परसेंट। दो विषयों की पुनरावृत्ति 13 नवंबर को हुई थी। इसका परिणाम इसी माह अंत जारी, अ, इसी माह के अंत तक जारी होगा। सक्षमता परीक्षा थ्री, थ्री को लेकर 25 नवंबर को विग-, अ, विज्ञप्ति प्रकाशन होगा और 26 नवंबर से 8 दिसंबर तक सक्षमता 3 का फॉर्म भरा जाएगा। 26 से 31 दिसंबर तक सक्षमता 3 की परीक्षा होगी और 5 फरवरी 2025 तक रिजल्ट जारी हो जाएगा। सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव होंगे और प्रत्येक प्रश्न एक अंक के होंगे, इसमें कोई नेगेटिव मार्क नहीं होगा। और STET का रिजल्ट भी अगले हफ्ते होगा जारी, 25 नवंबर से पहले जारी होगा STET का रिजल्ट। ठीक है, ये सबसे बड़ी आप सभी के लिए, ये, अ, आपके लिए सबसे बड़ी न्यूज निकल के खबर आ रही है। ठीक है, तो ये हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो दोस्तों ये पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह से आपको वीडियो मिलता रहेगा। और हम अपने चैनल पे, आ, आपको B, T R E 4.0 का तैयारी भी कराना आप शुरू करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए आप कमेंट करें कि कब से हम चालू कर दें। ठीक है, और कौन सा बुक हम चालू करें, जो आप बताएंगे वो बुक हम आपके लिए चालू करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।